नोट बंदी की 9 दिन बाद भी लोगों को राहत नहीं मिली है आज भी बैंक और H.E.M. के बाहर लोगों की लंबी-लंबी कतारे देखने को मिल रही है वही सरकार ने किसानों को राहत देते हुए नया एलान किया है जिसके मुताबिक किसान अब हर हफ़ते खाद, विजली और पानी के लिए 25,000 रुपए निकाल सकते हैं इसके साथ ही वितसचीव शक्ती कांदास ने बताया कि किसान अपने अकाउंट या क्रेडिट कार्ट से भी पैसा निकाल सकते हैं जबकि जिनके घरों में शादी हैं वे अब धाई लाक रुपए निकाल सकेंगे नोडबंदे के बाद किसानों की मुश्किलों को देखते हुए सरकार ने ये फैसला लिया है इसके अलावा सरकार ने जो दूसरा फैसला लिया है उसमें आम आदमी को परिशानी हो सकती है अब 18 नवंबर से पुराने 500 और 1000 के नोड़ वदलने की सीमा 4,000 से खटकर 2,000 रुपए कर दी गई है नोडबंदे के बाद लोगों का जीवन फंसा गया है और उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है जबसे नोडबंदे का एलान हुआ है लोगों में एक खासी परिशानी देखी जा रही है और इसी को देखते हुए थोड़े थोड़े राहत भरे फैसले भी आ रहे हैं लेकिन इन राहत भरे फैसलों का लोगों को कुछ खास फायदा नहीं मिलता दिख रहा